हेलो, आज हम जानेंगे बायोप्सी के बारे में। बायोप्सी कैसे किया जाता है, क्यों किया जाता है और इसके लिए एडमिशन की ज़रूरत है या नहीं, इस सब से रिलेटेड जानकारी मैं आपको दूंगी। बायोप्सी क्या है? यदि आपके शरीर में कहीं भी कोई गांठ हो गई हो, जैसे ब्रेस्ट में या आपकी गर्दन में लिम्फ नोड्स बढ़ गई हो, तो आपके डॉक्टर आपसे बायोप्सी करने के लिए कह सकते हैं। इस टेस्ट में आपके शरीर के छोटे से हिस्से को सुन्न करके उस गांठ का छोटा सा टुकड़ा निकाला जाता है और उसे फॉर्मलिन में डाल के लेबोरेटरी में आगे जांच के लिए भेजा जाता है। बायोप्सी कैसे की जाती है? जिस भी अंग में सूजन है या गांठ है, उसे लोकल एनेस्थीसिया की सहायता से सुन्न किया जाता है और काट कर गांठ में से छोटा सा टुकड़ा निकाला जाता है और उसे फॉर्मलिन में डाल के लेबोरेटरी में जांच के लिए भेज दिया जाता है। क्या बायोप्सी के लिए एडमिशन की ज़रूरत होती है? ज़्यादातर केसेस में एडमिशन की ज़रूरत नहीं पड़ती, इसे ओपीडी बेसिस पर ही किया जा सकता है। लेकिन कुछ सीरियस केसेस के लिए एक या दो दिन का एडमिशन ज़रूरी रहता है। बायोप्सी के रिजल्ट से हमें क्या पता चलता है? बायोप्सी से हमें पक्की जानकारी मालूम होती है कि पेशेंट को कैंसर है या नहीं है। इसके अलावा हम यह भी जान सकते हैं कि ये कौन सा कैंसर है, क्या दवा खाने से ठीक होगा या उसके लिए ऑपरेशन करना पड़ेगा। इस सब की जानकारी भी हमें बायोप्सी से मिलती है। कुछ स्किन के बीमारियों में बायोप्सी से हमें पक्की जानकारी मिल सकती है, जैसे लेप्रोसी या सोरियासिस। इनके डायग्नोसिस के लिए बायोप्सी अनिवार्य है।